गुद मॉर्णिंग चलेंग क्लास 5 सब्जेक्ट हिंदी ग्रामर और आज का वीडियो नमबर 18 जा रहा है हिंदी का ग्रामर सहीत पाठ तीन पाठ का नाम है शब्द सन रचना ठीक है इसका हमने दो कोशन कर लिखा दिया उत्पति के अधार पर सब्द के भेद आज रचना के अधार पर सब्द के भेद प्रस्ण तीन है इस तीन का उतर लिखाने जा रहा है प्रस्ण क्या है रचना के अधार पर सब्द के भेद बताईए इसका उतर लिखेंगे रचना के अधार पर यहां लिखेंगे रचना के अधार पर या बनावट के अधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं पहला में है रूर शब्द इसकी पर भासा होता है वे शब्द जिनके और तुकड़े नहीं किये जा सकते उसे नहीं सकते उसे दूर शब्द कहा जाता है यानि यह वैसा सब्द होता है जिसका टुकड़ा नहीं होता है जैसे कभी फूल रात जात यानि यह थार यानि यह रफट कि यह रफड़ के घर कर यह दो राता है झाल झाल